Dear student, we have to discuss about the early childhood education for the sustainable development in China. हम चाइना के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं और चाइना के ऊपर जो हम बात कर रहे हैं with respect to the ECE. ECE से पहले जो है किंडरगार्टन का तसव्वुर था और किंडरगार्टन के अंदर जो मेन डिस्कशन थी वो ये थी कि जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चाइना के अंदर आया तो वर्क फोर्स के अंदर फीमेल भी शामिल हो गई। उन फीमेल के शामिल होने से बच्चों के day care centres, nurseries, kindergarten इनको मार्ज़ वजूद में आए। किंडरगार्टन का जो तसव्वुर था उसके अंदर बच्चे को सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे उसकी केयरिंग की जाती थी, प्रॉपर उसका करिकुलम, एजुकेशन, टीचर्स, ट्रेनर्स मौजूद नहीं था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जिस वक्त ECE का तसव्वुर आया तो जितने भी किंडरगार्टन स्कूल थे उनको कन्वर्ट कर दिया गया ECE के अंदर। और जब हम ECE की बात करते हैं तो ECE का बाकायदा approved curriculum, teachers, pedagogies, required skills की बात करते हैं और फिर हम बेस बनाते हैं कि हमने फ्यूचर में जो हमने सस्टेनेबल सोसाइटी बनानी है उसके जो मेंबर हैं उसको हमने किस अंदाज में तैयार करना है। उसके अंदर जो हमारा फोकस था कॉग्निशन डेवलपमेंट, स्किल्स और बिहेवियर। रिक्वायर्ड बिहेवियर जो था वो बिहेवियर जो कि हमें सस्टेनेबल सोसाइटी के लिए चाहिए था उसकी जो बेस है वो इसी से शुरू की जाती, ताकि बच्चे को अवेयरनेस हो, उसको पता हो एनवायरनमेंट के बारे में, उसके बारे अदर चीज़ के बारे में, जेंडर इक्विटी के बारे में, तमाम जो सेवनटीन एस डी जीज़ हैं उनके बारे में उनको किसी न किसी के हवाले से डायरेक्ट इनडायरेक्ट उसकी अवेयरनेस होनी चाहिए, फिर उसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए और आखिर में उसको हैबिचुअल होना चाहिए। ये तमाम काम जब ECE के अंदर आया तो लाज़िम बात है कि उसके अंदर सोवियत यूनियन ने उसको सपोर्ट किया। लेकिन जब हम 1978 से 1993 की बात करते हैं तो उसके अंदर एक ओपन डोर पॉलिसी आती है और ओपन डोर पॉलिसी के अंदर जो मार्केट इकोनॉमी की डिस्कशन हुई, रिफॉर्म हुई, उसके अंदर वन चाइल्ड पॉलिसी आती है। यानी आपने सिर्फ एक बच्चा जो है ना वो पैदा करना है, एक से ज़्यादा बच्चों की इजाज़त नहीं थी चाइना के अंदर। ये 1978 1993 की बात आती है। अब इस ये जो टाइम है हमारे पास, इस टाइम के दौरान there was an unprecedented development in the ECE.
अब लाजिम बात है कि नंबर ऑफ द किंडरगार्टन जितने भी थे वो सारे के सारे कन्वर्ट हो गए ECE के अंदर, early childhood Education के अंदर। बच्चे जो पॉपुलेशन ग्रोथ थी वो कंट्रोल कर ली गई। आप इससे पहले हम जब एस डी जीज़ की बात करते रहे थे तो एस डी जीज़ की बात के अंदर जो है ना हमने पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल भी हमने डिस्कस किया था, और हमने उसके ऊपर डिस्कस करते हुए हमने ये कहा था कि अगर हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ कंट्रोल नहीं होती तो हमारे जितने भी प्लान हैं वो अप्रोप्रिएट जो है ना इम्प्लीमेंट नहीं हो सकते। वेरिएशन हो सकती है, लेकिन वेरिएशन के साथ अगर बहुत ज़्यादा वेरिएशन हो जाए तो हमारी प्लानिंग उस तरीके से नहीं हो सकती। लिहाजा इस चीज़ को सामने रखते हुए उन्होंने प्लान ही वन चाइल्ड कर दिया। अब, अब आप देखें कि जब उन्होंने एक बच्चे का प्लान कर दिया तो अब उनकी तमाम प्लानिंग जो है वो अप्रोप्रिएट हो गई। कि अब उनको पता था कि इस साल के अंदर इतने इतने लोगों की शादियां हुई हैं, इतने बच्चे एक्सपेक्टेड हैं, इतना बच्चा, एक एक बच्चा जो है वो हमारे पास इतना इस पर आएगा। उस एक के लिए फिर उन्होंने इसी को जो है ना जो डेवलप किया। और ये वो एज है जहाँ पे नंबर एक तो किंडरगार्टन जो है वो कम्प्लीटली रिप्लेस हुआ होता हुआ नज़र आता है हमें ECE के अंदर। उसके बाद ECE के टीचर्स को प्रॉपर ट्रेन किया गया, और जैसा कि हम पहले बात कर चुके हुए हैं, क्योंकि ECE के अंदर तो हमें ट्रेन टीचर चाहिए, क्योंकि यहाँ पे चाइल्ड केयर नहीं है बल्कि चाइल्ड की डेवलपमेंट प्रोसेस है इन तीन डायमेंशन में, कॉग्निशन की डायमेंशन में, स्किल्स की डायमेंशन में और बिहेवियर की डायमेंशन में उसकी डेवलपमेंट है। अब उसके लिए क्या किया गया, उसके लिए series of the recommendations, regulations, guideline issues किए गए for the purpose of the ECE के सॉलिड फाउंडेशन। अब यहाँ पे जो हमें नज़र आता है कि ये जो इसका इरा है, यहाँ पे हमें एक सॉलिड फाउंडेशन नज़र आती है ECE की। कंसिक्वेंटली क्या हुआ कि जितने किंडरगार्टन थे वो बिकम बेटर रेगुलेटेड और चेंज इन द ECE। यानी इस इरा के अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर हुआ, नंबर एक तो ये हुआ कि कन्वर्शन जो हो रही थी किंडरगार्टन की वो ECE में हो गई। नंबर दो, ये प्लान हो गया प्रॉपरली क्योंकि उन्होंने जो बच्चों की पॉपुलेशन ग्रोथ थी उसको कंट्रोल कर लिया और पॉलिसी के तहत एक से ज़्यादा बच्चा पैदा करने की इजाज़त ही नहीं देगी। तो इस तरीके नाल, इस तरीके से अगर हम देखें तो ये जो हमारे पास एक ECE का एरा आता है, ये जो हमारे पास चाइना के अंदर ये जो दौर आता है, इसके अंदर ECE की डेवलपमेंट जो है वो मैक्सिमम हुई है।